लेकिन भोपाल से भी इस वक्त की एक बड़ी खबर मिल रही है। मध्य प्रदेश विधानसभा से जुड़ी हुई सदन में सीएम शिवराज सिंह चौहान ने बयान दिया है, पिछड़ा वर्ग को आरक्षण के साथ चुनाव कराना चाहती है सरकार, ये कहना है मुख्यमंत्री का। सरकार सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतजार कर रही है, बिना आरक्षण के चुनाव होना तर्क संगत नहीं है। कांग्रेस ही पंचायत चुनाव को लेकर कोर्ट गई थी और पहले सिर खुजाया, अब कांग्रेसी रो रहे हैं, ये कहा गया है मुख्यमंत्री की ओर से। सदन में उन्होंने अपनी बात रखी। मुख्यमंत्री ने सदन में अशासकीय संकल्प रखा, ये कहा कि बिना OBC आरक्षण के चुनाव ना हो। तो सदन में बीजेपी सदस्यों ने भी समर्थन किया है सरकार का, मुख्यमंत्री की इस बात का। चलिए विस्तार से जानकारी लेंगे, सीधे रुख करेंगे मनोज जी का, लाइव हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मनोज जी, एक बार फिर से मुख्यमंत्री की ओर से यही बात कही गई है कि बिना OBC आरक्षण के चुनाव ना हो, और यही बात दूसरे तीसरे दिन भी कही गई थी।
पंचायत चुनाव को लेकर दर्शकों को बता दूँ, सबसे बड़ी खबर है, सरकार ने संकल्प लिया है। विधानसभा के सत्र के दौरान आज संकल्प रखा गया मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की तरफ से, और उन्होंने साफ कहा कि जब तक पंचायत के चुनाव ना हो तब तक OBC को 27% आरक्षण का लाभ ना मिले। ये मसला निपटने के साथ ही ये चुनाव आगे बढ़ाया जाए। तो आज की सबसे बड़ी खबर यानी चुनाव पर संकट। दूसरी बात यह है कि सर्वसम्मति से इस संकल्प को पारित किया गया। दोनों पक्ष और विपक्ष के लोगों ने इस पर मोहर लगा दी है। विधानसभा के अध्यक्ष ने इस बात की घोषणा की कि मैं संकल्प पारित करता हूं। अब इस संकल्प को पहुंचाया जाएगा, यानी चुनाव जो पंचायत के चुनाव हैं वो रोके जा सकते हैं संवैधानिक तरीके से। दर्शकों को बताना चाहूंगा, समझाना चाहूंगा जया कि जया जब राज्य निर्वाचन आयोग की निर्देश आदेश जारी कर देता है तो वह एक संवैधानिक संस्था है, उसको यदि रोके जाना है तो फिर संसद या विधानसभा जो भी हो उससे उसको पारित किया जाता है।
जी।
तो आज संकल्प पारित हुआ है। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सदन में अपनी बात रखी, विधानसभा में अपनी बात रखी और ये कहा कि हम समाज, सभी समाज के हितैषी है, हर वर्ग को लाभ मिले, लेकिन 27% आरक्षण के बिना OBC को चुनाव में लाया जाए कैसे संभव है। इसलिए मैं सबसे गुजारिश करता हूं कि हमारा साथ दे। हम सुप्रीम कोर्ट तो जा ही रहे, लेकिन सदन से यह फैसला होकर जाए कि सरकार नहीं चाहती है, मध्य प्रदेश के लोग नहीं चाहते हैं कि बिना OBC को आरक्षण मिले चुनाव हो, लिहाजा संकल्प रखता हूं मैं। और जैसे ही उन्होंने संकल्प रखा, पक्ष विपक्ष दोनों ने उस पर मोहर लगा दी हाथ उठाकर। यानी अब ये कह सकते हैं कि पंचायत चुनाव खटाई में पड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। जया, बड़ी खबर।
ये बिल्कुल बड़ी खबर मनोज जी इस वक्त की आपने बताई है कि पंचायत चुनाव पर पेंच फंसता हुआ नजर आ रहा है। और जैसा कि जानकारी दी मनोज जी ने भी, आपको बता दें कि सदन में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने अपनी बात रखी और आपको बता दें कि अशासकीय संकल्प रखा गया सदन में मुख्यमंत्री की ओर से, और ये कहा गया है कि पिछड़ा वर्ग को आरक्षण के साथ ही सरकार चुनाव कराना चाहती है, बिना OBC आरक्षण के चुनाव ना हो, ये सीएम की ओर से बात कही गई, जिसमें सदन में बीजेपी सदस्यों ने भी इसका समर्थन किया है। तो सरकार का संकल्प सदन में पारित हुआ है और अब इसी के साथ ये जो पंचायत चुनाव है अब वो कहीं ना कहीं पेंच इन पर फंसा हुआ नजर आ रहा है। एक बार फिर से मनोज जी का हम रुख करेंगे। मनोज जी, अभी तक कई तरह के सवाल पंचायत चुनाव को लेकर खड़े किए जा रहे थे। निर्वाचन आयोग की तरफ से भी ये कहा गया था कि 6 जनवरी जो पहले चरण का चुनाव होना है, एसटी एससी सामान्य सीट पर चुनाव होगा। यानी कि कुल मिलाकर अब ये कहा जाए कि अब पंचायत चुनाव को लेकर बड़ा पेंच फंसा है। दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट का रुख भी सरकार ने कर लिया है।
बिल्कुल देखिए, निश्चित रूप से और विधानसभा में हंगामा भी हो रहा है इस बात को लेकर, क्योंकि अब दोनों ही पक्षों ने ये कहा है कि संकल्प इसको पारित किया जाता है। सीधे चलता हूं विधानसभा की तरफ लेकर आपको। विधानसभा में इस समय कहा जा रहा है कि हंगामा भी हुआ है, दोनों ही सदन के लोग यानी पक्ष और विपक्ष के लोग नारेबाजी कर रहे हैं, क्योंकि बात यही थी कि किसी भी तरह OBC को आरक्षण सत्ताईस फीसदी मिले, उसको लेकर आज संकल्प पारित किया गया, जिस पर यानी विपक्ष के लोगों ने भी अपनी मोहर लगाई और संकल्प सर्वसम्मति से पारित कर दिया। बहुत स्पष्ट जया मैं आपको करना चाहूंगा कि बीजेपी ही नहीं, चूंकि जब संकल्प पारित होता है तो दोनों पक्षों से पूछा जाता है और बहुमत के आधार पर, पर यहां तो दोनों पक्ष ने हाथ उठाए, ये कहा और विधानसभा अध्यक्ष ने देखते हुए इसको संकल्प को पारित कर दिया। यानी आज की सबसे बड़ी खबर है कि सर्वसम्मति से विधान जो चुनाव होने जा रहे हैं पंचायत के चुनाव, उसको लेकर ये कहा गया कि सदन ये तय करे कि इन चुनाव को रोके जाए जब तक कि आरक्षण स्पष्ट नहीं हो जाता OBC का। तो अब ये कह सकते हैं कि सदन से ये कार्रवाई आगे जाएगी और इसके बाद फिर राज्य निर्वाचन आयोग को एक नया निर्णय लेना होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं सदन भी संवैधानिक संस्था है और सदन से जो पास हो जाता है, विधानसभा से जो पारित होता है वो आगे की तरफ जाता है। और इसीलिए ऐसा कहा भी गया था सुप्रीम कोर्ट ने कि संवैधानिक तरीके से क्या हो सकता है, तो ये संवैधानिक एक रास्ता दिखाई दे रहा है। सुप्रीम कोर्ट सरकार जा रही है, मुख्यमंत्री ने सदन में कहा है, वो अपनी जगह दलीलें चलती रहेंगी, उस पर आज भी सुनवाई, जैसा उन्होंने कहा है कि हम अपनी तरफ से हेयरिंग आज लगाए हुए हैं।
हम्म
लेकिन बड़ी खबर यही है कि अब विधानसभा से संकल्प पारित हो गया है, यानी पंचायत चुनाव पर पूरी तरह असमंजस की स्थिति टाले जा सकते हैं पंचायत चुनाव।
बिल्कुल, पंचायत चुनाव पर असमंजस की स्थिति है, पंचायत चुनाव टाले जा सकते हैं। मनोज जी, मैं चाहूंगी कि आप हमारे दर्शकों को थोड़ा और विस्तार से समझाने की कोशिश जरूर करिएगा। राज्य निर्वाचन आयोग की ओर से कहा गया था कि जब निर्वाचन आयोग के पास ही गेंद है तो सुप्रीम कोर्ट भी इसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकता। दूसरी तरफ सरकार सुप्रीम कोर्ट के पास पहुंची है, मांग की गई है, पुनर्विचार याचिका दायर की गई है। तो अब आगे हमें इसमें क्या देखने को मिल सकता है, क्या कुछ स्थिति हो सकती है आगे चुनाव को लेकर?
देखिए, मैं बहुत स्पष्ट करूं दर्शकों को, राज्य निर्वाचन आयोग एक संवैधानिक संस्था है, विधानसभा संवैधानिक संस्था है और जब यहाँ से जो चीज प्रस्ताव पारित होते हैं उस पर अमल किया जाता है। तो आज की बड़ी खबर यही है कि सरकार की तरफ से OBC को लेकर संकल्प रखा गया विधानसभा में, जिसे सर्वसम्मति से पारित कर दिया गया। अब ये सदन की कार्रवाई के बाद ये संकल्प आगे पहुंचाया जाएगा, यानी जिला निर्वाचन आयोग को, राज्य निर्वाचन आयोग को कहा जाएगा तो अब संवैधानिक तौर पर भी हम देखें तो चुनाव की संभावना बहुत ज्यादा बन जाती है कि पंचायत के चुनाव रोके जाएंगे, क्योंकि मुख्यमंत्री ने सदन में ये कहा कि बिना OBC वर्ग को छोड़कर, सत्ताईस फीसदी आरक्षण को छोड़कर जब तक ये निर्णय नहीं हो जाता, जब तक आरक्षण की प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती, कैसे संभव है कि सत्तर हजार पदों पर लड़ने वाले OBC के लोग हम रोक दें। लिहाजा उसका समर्थन फिर विपक्ष की तरफ से भी किया गया, लेकिन विपक्ष में कमलनाथ जी ने ये कहा कि अनावश्यक बातें ना करें, सीधी बात करिए, और तीखी नोकझोंक भी हुई पक्ष और विपक्ष के बीच में, लेकिन आखिरकार इस संकल्प को पारित कर दिया। तो बड़ी खबर दर्शकों को यही बताना चाहेंगे जया कि अब संकल्प पारित हो गया है, इस संकल्प को आगे ले जाया जाएगा।
यानी कि यानी कि मनोज जी, अब ये माना जाए, ये माना जाए आ, ये माना जाए क्योंकि अब नई तारीखें हमें मिल सकती हैं, ये कहा जाए क्योंकि 6 जनवरी को पहले चरण के चुनाव होना है, लेकिन जो जानकारी आप दे रहे हैं कि पेंच फंसा हुआ नजर आ रहा है, टाले जा सकते, तो यानी कि OBC को लेकर अब पूरा आरक्षण की प्रक्रिया की जाएगी और फिर से इलेक्शन कमीशन की तरफ से नई तारीखें दी जाएंगी, ये माना जाए अब।
बिल्कुल इस बात की संभावना व्यक्त की जा सकती, क्योंकि संवैधानिक तरीके से हम जो बातें समझ पा रहे हैं, सदन से कोई चीज प्रस्ताव पारित होता है तो सदन से पास होने के बाद, विधानसभा से पास होने के बाद वो संबंधित संस्था की तरफ, सरकार की तरफ, विधानसभा की तरफ से जाएगा कि सत्र विधानसभा नहीं चाहती, यानी पक्ष विपक्ष सरकार और दोनों दल नहीं चाहते हैं कि ये चुनाव कराया जाए, और जब चुनाव ही वो नहीं कराना चाहते तो फिर चुनाव किस बात के। तो जाहिर सी बात है कि अब संकट के बादल चुनाव पर दिखाई दे रहा है, लेकिन राज्य निर्वाचन आयोग इसमें क्या निर्णय लेता है, क्या फैसला लेता है, नजर हम पर उस पर रहेगी। पर जैसा हम समझ रहे हैं, जितना संविधान को समझते हैं, जितनी जो बातें समझते हैं, तो उसके मुताबिक अब खटाई में पूरी तरह पड़ते चुनाव नजर आ रहे हैं। लेकिन ये अंतिम निर्णय राज्य निर्वाचन आयोग को लेना है, क्योंकि यहाँ से सदन से जो बात कही गई, जो संकल्प पारित किया गया, उसको वहां पहुंचाया जाएगा। उसके बाद राज्य निर्वाचन आयोग संभावना ये व्यक्त की जा सकती है कि नई तारीखों का ऐलान करे, जब तक प्रक्रिया ना हो, जब तक चुनाव रोके जा सकते हैं। यानी पंचायत चुनाव पर पूरी तरह खटाई में पड़ते हुए नजर आ रहा है। जय।